कौन है भारत का पहला लव गुरु जिन्होंने सैकड़ों साल पहले लिखा प्यार पर ग्रंथ, जो अब भी है हिट? चलिए जानते हैं। क्या आपको मालूम है कि सैकड़ों साल पहले भारत के पास ऐसे लव गुरु थे जिन्हें हम महर्षि वात्सायन के नाम से जानते हैं, जिन्होंने कामसूत्र जैसे ग्रंथ लिखकर ये बताया था कि प्यार कैसे करना चाहिए और संबंधों में कैसे मधुरता रखी जा सकती है। इन दिनों पूरी दुनिया में वेलेंटाइन डे वीक मनाया जा रहा है। इसे प्यार का हफ्ता भी कहा जा सकता है। वैसे प्राचीन भारत की बात करें तो प्रेम को जाहिर करने के लिए रत्नोत्सव जैसे उत्सव मनाया जाता था। उस जमाने में भारत के पास वास्तव में एक असली लव गुरु भी थे, जिन्हें ये महसूस हुआ कि प्यार, मधुर रिश्तों और प्यार के बाद संबंधों को लेकर एक ग्रंथ की रचना करनी चाहिए। ये लव गुरु कोई और नहीं बल्कि महर्षि वात्सायन थे, जिन्होंने प्यार को जाहिर करने वाला एक महान ग्रंथ लिखा जिसका नाम था कामसूत्र, जो अपने कंटेंट को लेकर दुनिया भर में सदाबहार हिट बने रहे हैं। तो हम सभी जानते हैं कि दुनिया के सबसे अधिक बिकने वाली किताब कामसूत्र के लेखक महर्षि वात्सायन हैं। इन्होंने कामसूत्र जैसी पुस्तक की रचना की जो प्यार मधुर संबंधों के बारे में विस्तार से बताती है। कहा जाता है कि ये किताब प्यार के बारे में बहुत सी ऐसी जानकारियाँ देती है जो आज भी सदियों के बाद प्रासंगिक है। आज भी हम आपको उन्हीं विस्तार से उन्हीं कहानियों के बारे में बताएं। बनारस में काफ़ी वक्त गुजारने वाले वात्सायन ऋषि को बहुत ज्ञानी माना जाता है, जिन्हें वेदों की भी बहुत अच्छी समझ थी। महर्षि ने पहली बार वैज्ञानिक तौर पर बताया कि आकर्षण का विज्ञान आखिर क्या है। उनका मानना था कि जिस तरह हम जीवन से जुड़े तमाम पहलुओं की बात करते हैं, वो उसी तरह हमें Sex की भी उपेक्षा नहीं करनी चाहिए। महर्षि धार्मिक शिक्षाओं से जुड़े हुए थे। महर्षि जी प्यार और Sex को लेकर तब किताब लिखी थी जब इस पर ना तो कोई कुछ लिखा जा सकता था और ना ही खुलकर बात किया जा सकता था। तो महर्षि हमारे ऐसे लव गुरु हैं जो कई जमाने से आज तक फेमस हैं। कहा जाता है कि महर्षि ने कामसूत्र को नगर वधुओं से बात करके लिखा था। मशहूर लेखिका वेंडी डोनिगर ने अपनी किताब रिडीमिंग द कामसूत्रा में विस्तार से महर्षि के बारे में भी बताया है। कामसूत्र की असल किताब जीवन जीने की कला यानी आर्ट ऑफ लिविंग की तरह इसको देखना चाहिए और ये इसमें पता चलता है कि प्यार का जीवन में क्या महत्व है, हमें इसके संकेतों को कैसे जानना चाहिए, कैसे किसी के दिल में अपने लिए जगह बनानी चाहिए। इतिहासकारों के मुताबिक महर्षि को लगा कि प्यार और Sex जैसी ज़रूरी विषय पर खुलकर चर्चा होनी चाहिए, इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती। उन्होंने अपनी किताब के माध्यम से इस पर बात करने को सुनिश्चित करने की कोशिश की है कि लोग इस संबंध में बेहतर जानकारी लोगों को मिल सके और वे जागरूक हो सकें। आज भी दुनिया भर के लोग इस किताब को रेफर करते हैं। हज़ारों साल बाद भी ये प्रासंगिक है।
वात्सायन महर्षि महान दार्शनिक भी थे। उन्होंने न्याय सूत्र नामक किताब भी लिखी है। ये किताब आमतौर पर आध्यात्मिक उदारवाद पर भी थी, जो जन्म और जीवन पर आधारित है। ये मोक्ष की भी बात करते हैं। ये शानदार किताब है जो ये बताती है कि महर्षि कितनी विलक्षण बुद्धि के थे। हालांकि इस किताब पर ज़्यादा चर्चा नहीं हुई है। हे गाइस, तो ये थे भारत के लव गुरु, जो पहले भी फेमस थे और आज भी हैं। हे गाइस, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो comments में ज़रूर बताइएगा और ऐसे वीडियो के लिए like, subscribe and share. Thank you.